नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है डॉक्तर नीलम शर्मा इस वीडियो में हम डिसकस करेंगे कि कैल्जिन टैबलेट का उप्योग किन कंडीशन्स में किया जाता है कैल्जिन टैबलेट को कैसे लेना चाहिए और कैल्जिन टैबलेट की वज़से क्या साइड इफेक्स हो सकते हैं और यहाँ भी डिसकस करेंगे कि कैल्जिन टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए। कैल्जिन एक ब्रैंड नेम है। कैल्जिन टैबलेट के अंदर सॉल्ट कंपोजिशन कॉलेकैलसिफेरोल 60,000 इंटिनाशनल यूनित होता है। विटामिन दी 3 को कॉलेकैलसिफेरोल के नाम से भी जाना जाता है। कैल्जिन टैबलेट का उप्योग शरीर में विटामिन दी की कमी को दूर करने के लिए किया जाता है। विटामिन दी शरीर में कैल्शियम के अवशोशन में मदद करता है। शरीर में विटामिन D की कमी होने पर भी कैल्शियम की कमी हो सकती है क्योंकि विटामिन D शरीर में कैल्शियम के अवशोशन में मदद करता है और शरीर में विटामिन D की कमी होने पर शरीर भोजन से कैल्शियम का अवशोशन अच्छी तरह से नहीं कर पाता है जिसकी वजह से टीजे ये हमारे शरीर में कैलशियम की कमी हो सकती है। हमारे शरीर में दातों और हड्डियों को मजबूत बनाए रखने के लिए कैलशियम के साथ साथ वितामिन डीभी बहुत ही ज़रूरी होता है। हमारे शरीर का 99% कैल्शियम हमारे शरीर की हड्डियों और दातों में स्टोर होता है और बचा हुआ 1% हमारे बलड में होता है जब हमारे बलड में कैल्शियम की कमी हो जाती है तब हमारा शरीर हड्डियों और दातों से कैल्शियम लेने लग जाता है जिसकी वज़े से धीरे धीरे हड़ियां और दांत कमजोर होने लग जाते हैं हड़ियां कमजोर होने की वज़े से हड़ियों में हलकी सी चोट या गिरने की वज़े से भी फ्रैक्चर हो सकता है कैल्शियम और विटामिन डी की कमी की वज़ह से दांतों की जड़े कमजोर हो जाती है और दांत भंगुर होकर तूटने लगते हैं और छोटे बच्चों में कैल्शियम की कमी होने पर उनके दांतों को निकलने में देरी हो सकती है या लंबा समय लग सकता है बच्चों में कैल्शियम की कमी लंबे समय तक रहने पर उनकी हाइट भी कम रह सकती है और शरीर में कैल्शियम और विटामिन डी की कमी होने पर शरीर की हड़ियों और जोरों में दर्थ रहने की समस्या भी हो सकती है इसके अलावा औस्टियो मालेसिया होने पर औस्टियो पोरोसिस होने पर या बच्चों में रिकेट्स होने पर भी डॉक्टर कैल्जिन टैबलेट को लेने की सला दे सकता है। रिकेट्स होने पर बच्चों की हड्डिया कमजोर होकर तेडी मेरी हो जाती है और ओस्टियो मालिसिया होने पर हड्डिया कमजोर हो जाती है और शरीर के जोड़ों हड्डियों व मासपेशियों में दर्थ रहने की समस्या हो जाती है किडनी की बीमारी से पीडित व्यक्तियों में कैल्शियम और विटामिन D की कमी को होने से रोकने के लिए भी डॉक्तर कैल्जिन टैबलेट को लेने की सला दे सकते हैं. मा का दूद पीने वाले छोटे बच्चों में विटामिन D की कमी हो सकती है क्योंकि मा के दूद में विटामिन D की मात्रा बहुत कम होती है इसलिए मा का दूद पीने वाले बच्चों में विटामिन D की कमी को पूरा करने के लिए डॉक्टर विटामिन D और कैल्शियम की ड्रॉक्स दे सकता है दोस्तों अगर आपको विडियो पसंद आ रहा है तो कृप्या विडियो को लाइक करना वचैनल को सब्सक्राइब करना न भूले साइड इफेक्स की बात करें तो वैसे तो सही डोज में कैल्जिन टैबलेट को लेने पर ज्यादा तर व्यक्तियों में कैल्जिन टैबलेट की वज़े से कोई साइड इफेक्स नहीं होते हैं। लेकिन यदि किसी व्यक्ति को कैल्जिन टैबलेट को लेने के बाद कोई भी असामान्य लक्षन होता है, तो आपको तुरंथ ही डॉक्तर से परामर्ष लेना चाहिए. ज्यादा दोज में कैल्जिन टैबलेट को लेने की वज़े से शरीर में वितामिन D और कैल्शियम का स्तर अधिक हो सकता है. अब हम दिसकस करेंगे की कैल्जिन टैबलेट को कैसे लेना रेक्मेंडेर होता है. Calzine Tablet को खाना खाने से पहले भी लिया जा सकता है, और खाना खाने के बाद भी लिया जा सकता है. Calzine Tablet एक चुएबल टाबलेट है, इसलिए केलजन टाबलेट को मुँ में निगलने से पहले अच्छी तरह से चबा लेना चाहिए. केलजन टैबलेट को दूद या पानी के साथ लिया जा सकता है लेकिन केलजन टैबलेट को शाम के समय दूद के साथ लेना ज्यादा अच्छा होता है आमतौर पर 12 साल से अधिक उम्र के ज्यादातर व्यक्तियों को डॉक्तर कैल्जन टैबलेट को सपता में केवल एक बार ही लेने की सला देते हैं और 8 सपता तक लगातार लेने की सला दे सकते हैं और 8 सपता बाद डॉक्तर कैल्जन टैबलेट को महीने में केवल एक बार ही लेने की सला देते हैं और 6 महीने तक लगातार लेने की सला दे सकते हैं कैल्जन टैबलेट की डोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती हैं इसलिए आपको कैल्जन टैबलेट को आपके डॉक्तर द्वारा बताई गई डोज में ही लेना चाहिए अब हम डिसकस करेंगे की कैल्जन टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए कैल्जन टैबलेट को लेने के बाद यदि आप लेबोरिटरी में कोलिस्ट्रॉल की जाज करवाते हैं तो कोलिस्ट्रॉल टेस्ट के परिणाम प्रभावित हो सकते हैं प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए ज्यादा हाई डोज में विटामिन दी को लेना रेकमेंडेड नहीं हैं इसलिए जरुरत पढ़ने पर doctor pregnant महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को कम dose में vitamin D के supplements लेने की सलाह दे सकता है इसलिए pregnant महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए calzine tablet को लेना recommended नहीं है वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका कैल्जिन टैबलेट से संबंधित कोई प्रश्ण है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं